ekadashi vrat katha. धर्मराज युधिष्ठिर कहने लगे, हे भगवान, आश्विन कृष्ण ekadashi का नाम, इसकी विधि और फल क्या है, कृपा करके कहिए। भगवान श्री कृष्ण जी कहने लगे, इस ekadashi का नाम इंदिरा ekadashi है और यह ekadashi पापों को नष्ट करने वाली और पितरों को मुक्ति देने वाली है। आप इसकी कथा सुनिए। प्राचीन काल में सतयुग के समय में महिष्मती नाम की एक नगरी में इंद्रसेन नाम का एक राजा था। वह राजा पुत्र, पौत्र और धन आदि से संपन्न और विष्णु जी का परम भक्त था। एक दिन जब राजा अपनी सभा में बैठा था तो आशा आकाश मार्ग से महर्षि नारद उतरकर सभा में आए। राजा उन्हें देखकर हाथ जोड़कर खड़ा हो गया और विधि पूर्वक आसन व अर्घ्य दिया। सुख से बैठकर नारद मुनि ने राजा से पूछा कि हे राजन, आपके सातों अंग कुशल पूर्वक है ना? तुम्हारी बुद्धि धर्म में और तुम्हारा मन विष्णु भक्ति में रहता है ना? देवर्षि नारद की ऐसी बातें सुनकर राजा ने कहा, हे महर्षि, आपकी कृपा से मेरे राज्य में सब कुशल हैं और मेरे यहाँ यज्ञ कर्मादि सुकृत हो रहे हैं। आप कृपा करके अपने आगमन का कारण बोलिए। तब ऋषि कहने लगे, हे राजन, आप आश्चर्य देने वाले मेरे वचनों को सुनो। मैं एक समय ब्रह्मालोक से यमलोक गया। वहाँ श्रद्धापूर्वक यमराज से पूजित होकर मैंने धर्मशील और सत्यवान धर्मराज की प्रशंसा की। उसी यमराज की सभा में महान ज्ञानी और धर्मात्मा तुम्हारे पिता को ekadashi का व्रत भंग होने का कारण देखा। उन्होंने संदेशा दिया, सो मैं तुम्हें कहता हूँ। उन्होंने कहा कि पूर्व जन्म में कोई विघ्न हो जाने के कारण मैं यमराज के निकट रह रहा हूँ। सो हे पुत्र, यदि तुम आश्विन कृष्ण इंदिरा ekadashi का व्रत मेरे निमित्त करो तो मुझे स्वर्ग की प्राप्ति हो सकती है। इतना सुनकर राजा कहने लगे कि हे महर्षि, आप इस व्रत की विधि मुझसे कहिए। नारद जी कहने लगे, आश्विन माह की कृष्ण पक्ष की दसवीं के दिन प्रातःकाल श्रद्धापूर्वक स्नान आदि से निवृत्त होकर दोपहर को नदी आदि में जाकर फिर से स्नान करें। फिर श्रद्धा पूर्व पितरों का श्राद्ध करें और एक बार भोजन करें। प्रातःकाल होने पर ekadashi के दिन दातुन आदि करके स्नान करें। फिर व्रत को नियम पूर्वक ग्रहण करते हुए प्रतिज्ञा करें कि मैं आज आहार को त्याग कर निराहार ekadashi का व्रत करूँगा। हे अच्युत, मैं आपकी शरण हूँ, आप मेरी रक्षा कीजिए। इस प्रकार नियम पूर्वक शालिग्राम की मूर्ति के आगे विधि पूर्वक श्राद्ध करके योग्य ब्राह्मणों को फलाहार का भोजन कराएं, दक्षिणा दें। पितरों के श्राद्ध से जो बच जाए उसको सूंघ कर गो को दें तथा धूप, दीप, गंध, पुष्प, नैवेद्य आदि सब सामग्री से ऋषिकेश भगवान का पूजन करें। रात में भगवान के निकट जागरण करें। इसके पश्चात द्वादशी के दिन प्रातःकाल होने पर भगवान का पूजन करके ब्राह्मणों को भोजन कराएं। भाई बंधु, स्त्री पुत्र, सारे परिवार मौन होकर भोजन करें। नारद जी कहने लगे, हे राजन, इस विधि से यदि तुम ekadashi का व्रत करोगे तुम्हारे पिता स्वर्ग लोक को जाएंगे। इतना कहकर नारद जी अंतर्ध्यान हो गए। नारद जी के वचन के अनुसार राजा अपने बंधु बांधव दासों सहित व्रत करने का आ, संकल्प लिए। व्रत करने के बाद आकाश से पुष्प वर्षा हुई। उस राजा का पिता गरुड़ पर चढ़कर विष्णुलोक को गया। राजा इंद्रसेन भी ekadashi के व्रत के प्रभाव से राज्य करके अंत में अपने पुत्र को सिंहासन पर बैठाकर स्वर्गलोक गया। ये युधिष्ठिर, यह इंदिरा ekadashi के व्रत का महात्म्य है जो मैंने तुमसे कहा। इसको पढ़ने से, सुनने से मनुष्य सब पापों से छूट जाते हैं और सब प्रकार के पापों नष्ट होकर वैकुंठ को प्राप्ति होते हैं।